हाई वीवर्स वेलकम बैक टू मैं चैनल यह देखिए आज हम सीखेंगे यह बहुत ही सुन्दर सा और बहुत ही यूनीक सा पैटर्न यह देखिए इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अपलाए कर सकती हैं लेडिस कार्डिगन में लेडिस चैकिट में जैन साफ सैटर फुल स्वेटर में बच्चों के स्वेटर में मफ्रल बगारा में डाल सकते हैं दिखें बनकर बहुत ही सुन्दा लगता है फ्रंट साइड से यह इस तरह से दिखता है और बैक साइड से यह इस तरह से दिखता है तो फ्रेंट इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको जो स्टिचिस चाहिए होंगे वो 10 के मल्टिपल से होंगे प्लास 3 फंदे एक्स्टा रखनी होंगे एक फंदा साइड में डिजाइन को इकुल करने के लिए और 2 फंदे एस्टिच के होंगे और यह जो डिजाइन है टोटल 16 रो का डिजाइन है तो चलिए फैन बनाते हैं यह दिखे फैन यहाँ पर मैंने 33 फंदे लिए है 30 फंदे 10 के मल्टिकल से लिए है प्लस 3 फंदे एक्स्ट्रा लिए है एक फंदा साइड में डिजाइन को एकुल करने के लिए और दो फंदे एस्टिच के होंगे और नीचे से मैंने टूर और उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है आप जो भी बॉर्डर इसके नीचे बनाना चाहें वो आप बना सकते हैं उसके बाद दिखे कैसे करेंगी ये इसकी फर्स्ट रो है और राइड साइड है ये दिखे एस्टिच ऐसे ही उतारेंगे धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बना लेंगी अब यहां से हमारा repeat pattern start करेंगे तो दिखे एक फंदा हमने उल्टा बनाया है यहां से हमने count करना start करना है एक फंदा slip करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे फिर से एक फंदा slip करेंगे एक फंदा उल्टा बना लेंगे यहां पर हमने two time एक फंदा slip किया, एक फंदा उल्टा, एक फंदा slip किया, एक फंदा उल्टा बनाया धागा पिछे रखेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे फिर से धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे फिर से two time एक फंदा slip करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे एक फंदा slip करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे यह दिखें स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहां से यहां तक हमारा एक pattern complete हो गया है इसमें हमने एक फंदा slip किया, एक फंदा उल्टा, एक फंदा slip किया, एक फंदा उल्टा, टू टाइम यह repeat किया फिर एक फंदा center का यह फंदा रहेगा, इसे सीधा बनेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर से एक फंदा slip करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, यह भी हम two time repeat करेंगे तो दिखिए, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, यहां तक हमारा ten फंदों का एक pattern complete हो गया है, फिर से repeat करेंगे, two time हम एक फंदा slip करेंगे, एक फंदा बनेंगे, एक फंदा बनेंगे, फिर स्लिप करेंगे, फिर उल्टा बनाएंगे यह दिखिए, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, फिर धागा आगे, एक फंदा बना बना लेंगे, फिर दो time, एक फंदा slip करेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर से pattern repeat करेंगे, एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर से pattern repeat करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा उल्टा स्लिप करेंगे उल्टा बना लेंगे थागा पिछे Estridge सीधा बना लेंगे यह दिखे, first row complete हो गई है second row है wrong side अब इस सारी row को ऐसे उल्टे-ल्टे फंदों के साथ पुनकर complete कर लेंगे इसकी सारी wrong side जो है वो उल्टे-ल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे row third right side अब दिखे, as stitch ऐसे ही उतारेंगे, धागा आगे करेंगे अब यहां से repeat pattern start करेंगे अब दिखे, एक फंदा slip करेंगे यह फंदा हमने पहले बुनकर लिया था अब इस row में इस फंदे को slip करेंगे और जो फंदा slip किया था उसे उल्टा बनाएंगे यह दिखे, फिर से यह बुना हुआ फंदा slip करेंगे और यह slip किया हुआ फंदा बुन कर लेंगे यह दिखे, यह हम दो बार beat करेंगे एक फंदा slip करेंगे, एक फंदा उल्टा slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे धागा पिछे करेंगे यह हमने पहले एक फंदा सेंटर में बुना था, अब side के एक एक फंदा और इसमें add करेंगे, तो तीन फंदी हमारे सेंटर में सीधे रहेंगे, टू, थ्री, यह देखिए, यहां पर मैं आपको एक पात और पताना चाहती हूं, यह वाला जो हम pattern डाल रहें हैं यहां पर, यह यहां पर हमने यह बनाया है तो दिखिए यहां पर यह हाफ पैटर्न ऐसे जाएगा और यह हमारा फुल पैटर्न रहेगा और सेंटर में हमारा यह पैटर्न सिंपल पैटर्न बनेगा तो यह दिखिए यह हाफ पैटर्न है तो अब दिखिए यह हमारे सेंटर के हमने तीन फंदा इल्टा बना लेंगे द्हागा सुरी आगे ही रखेंगे और फिर फंदा सलिप करेंगे उल्टा बनेंगे यह दिखे का इसए जोड़ करकर यहां से यहां तक हमारा एक pattern complete हो गया है इसमें हमने एक फंदा slip किया एक उल्टा बुना slip किया उल्टा बुना और फिर तीन फंदे center के सीधे बुन लिए फिर उल्टा बुना slip किया उल्टा बुना slip किया और उल्टा बुना फिर से एक फंदा slip करेंगे और एक उल्टा बना लेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, यह हमारा फुल पैटन है, फुल पैटन में पहले हमने 4 स्टिचिस बनाए थे, अब 3 स्टिचिस बनाएंगे, तो दिखे, एक उल्टा, slip किया, उल्टा, फिर slip किया, उल्टा, 2 टाइम, slip किया, उल्टा, 3 टा देखे जब हमने यह 5 3 सीधे बनाए है तो जब हम next इससे start करेंगे तो पहला पंदा उलटा ही बनाएंगे हर बार यह देखे यह फंदा हमारा slip किया हुए फंदा ही होगा तो इससे उलटा बनाएंगे फिर यह बुना हुए को फंदा स्लिप कर लेंगे फिर इसे उल्टा बना लेंगे लास्ट को फंदा स्लिप करेंगे धागा पिछे करके एस्टिज सीधा बना लेंगे प्रोव 5 राइट साइड एस्टिज ऐसे ही उतारेंगे धागा आगे करेंगे अब देखे पहले हमने ये फंदा स्लिप करके लि अपिछे पहले हमने तील संटे में सीधे बनाये थे हुआ है फाइफ सीधे बनाएंगे फिर से धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा एक फंदा स्लिप करेंगे यह दिखें स्चार्टिंग का ऐसे छोड़ कर यहां से यहां तक हमारा एक पैटरन कम्प्लीट हो गया है फिर से एसे repeat करेंगे, इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा slip किया, एक फंदा उल्टा बनाया, फाइफ फंदे सीधे बनाए, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा slip किया, फिर से एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा slip करेंगे, एक फंदा उल्टा बना एक फंदा उल्टा, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, यहाँ पर पहले 4 रोज थी, फिर 3 रोज रही, अब यहाँ पर 2 रोज रह जाएंगी, थागा पिछे करेंगे और 5 फंदे सीधे, 1, 2, 3, 4, 5 थागा आगे, एक फंदा उल्टा, स्लिप करेंगे, उल्टा बना लेंगे, थागा पिछे, एस्टिच सीधा, रोज 7 रैड साइड, एस्टिच ऐसे ही उतार लेंगे, अब देखे, यह वाला फंदा पहले हमने बुन कर लिया था, थागा आगे करेंगे, अब इसे स थागा पिछे करेंगे, यहाँ पर पहले हमने 5 फंदे सीधे बुने थे, अब 7 फंदे सीधे बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 थागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, स्टार्टिंग कैस से छोड़ कर, यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटरन कम्प्लेट हो गय 7 फंदे सीधे बने, एक फंदा उल्टा, फिर से पैटरन पीट करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, थागा पिछे करेंगे, 7 फंदे सीधे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 थागा आगे, एक फंदा उल्टा, स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाए धागा पिछे यह देखे यहां पर पहले 4,3,2,1 यहां पर पैटर्न रह गया है यह देखे एक ही पैटर्न यहां पर रह गया है धागा पिछे करेंगे 7 फंदे सीधे 1,2,3,4,5,6,7 धागा आगे एक फंदा उल्टा बना लेंगे एक फंदा खरेंगे धागा पिछे एस्टिश सीधा यह देखे फैन हमारी 8 रह कंप्लीट हो गई है और हमारा हाप पैटर्न कंप्लीट हो गया है यही एक रह हम उपर फिर से इसकी पीट करेंगे इसमें थोड़ी सी चिंजिस होगी अब देखे यह वाला जो पैटर्न है यह पर आएगा और यह वाला पैटर्न यहां पर आएगा तो देखे कैस्से करेंगे यह इसकी 7, sorry,9th row है और right side है Isctich ऐसे ही उतारेंगे अब एक फंदा यहां से रिपीट पैटर्न स्राट करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे तो देखे धागा आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे और 4 टाइम एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा उल्टा ये 4 टाइम रिपीट करेंगे दिखें लिप करेंगे और उल्टा बनाएंगे one, slip करेंगे उल्टा बनाएंगे two, slip करेंगे उल्टा बनाएंगे three, slip करेंगे उल्टा बनाएंगे four भागा पीछे, starting catch – छोड़कर यहाँ सी यहाँ तक हमारा एक pattern complete हो गया है इसमे एक फंदा सीधा बना एक फंदा उल्टा बनाया, फिर 4 टाइम, एक फंदा स्लिप किया उल्टा बना, इन SickAY, उल्टा बना विल्टा बना, भलान, हुला यह दिखें, 1, 2, 3, 4, यह हमने फोर टाइम पीट किया है फिर से एक फंदा सीधा बनाएंगे धागा आगे एक फंदा उल्टा बना लेंगे फिर फोर टाइम स्लिप करेंगे उल्टा बनाएंगे वान स्लिप करेंगे उल्टा बनाएंगे तू स्लिप करेंगे उल्टा बनाएंगे त्री स्लिप करेंगे उल् 3, slip करेंगे, उल्टा बना लेंगे, 4, धागा पीछे, last का फंदा सीधा, एस्टिच भी सीधा ही, row 11, right side, एस्टिच, ऐसे ही उतारेंगे, यहां से repeat pattern start करेंगे, starting के 2 फंदे सीधे बना लेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा, उल्टा बनाएंगे, अब देखिए, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक उल्टा बनाएंगे, 3 times year, repeat करेंगे, दिखे, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, 1, slip करेंगे, 2, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, 3, फिर धागा पीछे कर लेंगे और दिखे, starting का ऐसे चोड़ कर, sorry, 1 फंदा सीधा बना लेंगे, starting का ऐसे चोड़ कर, यहाँ से हाँ तक हमारा एक pattern complete हो गया है, इसमें हमने 2 फंदे स सीधे 1,2 ये रिखे सेंटर में यहां पर अब टोटल तीन फंदे सीधे रह गई हैं फिर धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा धागा आगे ही रखेंगे 3 times slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, slip करेंगे, उल्टा, slip करेंगे, उल्टा 2, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे 3, 1 फंदा सीधा, फिर से 2 फंदे सीधे, धागा आगे, 1 फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर 3 times slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे 1, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे 2, 2 slip करेंगे उल्टा बनाएंगे 3 धाग पीछे last के दो फंदे सीधे एस्टिज भी सीधा ही रो थर्टिन राइट साइड एस्टिज ऐसे ही उतारेंगे यहां से repeat pattern start करेंगे starting के तीन फंदे सीधे 1 2 3 धाग आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे अब एक फंदा slip करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे यह तू टाइम हम repeat करेंगे slip करेंगे उल्टा बनाएंगे 1 slip करेंगे उल्टा बनाएंगे 2 धाग पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बना लेंगे यह दिखे, starting cash चे छोड़ कर, यहां से यहां दक हमारा एक pattern complete हो गया है, इस पर हमने तीन फंदे सीधे बनाए, फिर एक फंदा उल्टा बनाया, और टू टाइम, एक फंदा slip किया, उल्टा बनाया, और दो फंदे सीधे, फिर से pattern बीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वान, अब देखे, center में total 5 फंदे सीधे हो गये है, फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, और टू टाइम, एक फंदा slip करेंगे, उल्टा बनायाएंगे 1, slip करेंगे, उल्टा बनायाएंगे 2, धागा पीछे, 5 फंदे सीधे, 1, 2, 3, 4, 5, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फि slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे 1, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे 2, धागा पीछे, last के तीन फंदे सीधे बना लेंगे और air stitch भी सीधा ही, row 15, right side, air stitch ऐसे ही उतारेंगे, repeat pattern स्टार्ट करेंगे, starting के 4 फंदे सीधे, 1, 2, 3, 4, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, 1, 2, 3, स्टार्टिंग का ऐसे छोड़ कर यहां से यहां तक हमारा एक पैटरन कम्प्लीट हो गया है, इसमें हमने 4 फंदे सीधे एक फंदा उल्टा स्लिप किया, उल्टा बनाएंगे, फिर तीन फंदे सीधे, फिर से 4 फंदे सीधे, 2, 3, 4, धागा आगे, एक फंदा उल्टा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, फिर से 1, 2, 3 फंदे सीधे, रपीट करेंगे, 2, 3, 4 फंदे सीधे बना लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा आगे ही रखेंगे, स्लिप करेंगे, और एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा पिछे, और लास्ट के फोर फंदे सीधे बना लेंगे, एस्टिच भी सीधा ही, ये देखें फ्रेंट, हमारी सि भी complete हो गया है, फिर से हम इसे first row से start करेंगे, एक पारापिस की first row देख लीजिए, कैसे करेंगे, as stitch ऐसे ही उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर यहां से repeat pattern start करेंगे, 2 times, एक फंदा slip करेंगे, एक उल्टा बनाएंगे, उल्टा बनाएंगे, फिर फिर रपीट करेंगे, एक फंदा slip करेंगे, उल्टा बना लेंगे, उल्टा बना लेंगे, उल्टा बना लेंगे, उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे, सेंटर का फंदा एक सीधा रखेंगे, फिर से एक फंदा उल्टा, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, उल्टा बनाएंगे, यह हमने 4 times repeat करना है, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे ये दिखे, ये हमारा center का फंदा है, इसे सीधा रख लेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर slip करेंगे, उल्टा बनाएंगे, इस लिप करेंगे और उल्टा बना लेंगे, ऐस दिस सीधा, ये दिखिए, फिर से हमारा पैटर्न फस्ट ट्रॉ से स्टार्ट हो गया है, और ऐसे ही बार बार इसकी 1, 2, 16 रोर पीट करते जाएंगे, और ये डिजाइन बनकर इस तरह से दिखने ये दिखिए फ्रेंड, ये दिखिए, तो फ्रेंड आप भी इसे बनाएए और अपने एक्स्पिरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सिस्काइब करना मत पूले, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीड मुड स्थकू हमारे ओर आपको हमारे यह गो पारे से बreat Nics다가 साथ हमारे से बनाएएब करना मत पूले के पूले कें सबच्टा हमारे जए उे पुरपएब करिए, दिखिए अनाएब करू हमारे ऑटके कुछ करूआरे यह।